मदीने की सुनो ऐ दोस्तों ये एक हिकायक है खुसूसन औरतों के वास्ते इसमें हिदायत है रसूल अल्लाह से एक रोज बोली फातुमा जहरा मुझे इस राज से आगाहा फरमा दीजिए बाबा वो औरत कौन सी है जाएगी जो पहले जन्नत में बताएं खास क्या क्या राज है उसकी फजीलत में वो औरतों हो चुकी है होगी या है इस जमाने में अगर मौजूद है तो क्या उसे हम देख पाएंगे हमें मिल पाएगी तो उसे मिलने हम भी जाएंगे कहा सरकार ने उसकी हकीकत हम सुनाते हैं कहा की रहने वाली है पता उसका बताते हैं सुनो बेटी इसी बस्ती मदीने में वो रहती है करीबी एक महले में लकड़हारे की बीवी है करीबी एक महले में लकड़हारे की बीवी है करीबी एक महले में लकड़हारे की बीवी है सुनो बेटी इसी बस्ती मदीने में वो रहती है करीबी एक महले में लकड़हारे की बीवी है तुम उससे मिलके आओ खुद समझ लोगी वो कैसी है मुझे जिबुरील में बदलाया अल्ला उससे राजी है बड़ी खुश वक्त है खातूम वो तकदीर वाली है तरीका सबसे है उसका जुदा आदत निराली है वो अपनी नेकियों का अजर अपने रब से पाएगी वो सारी औरतों से पहले ही जन्नत में जाएगी वो अपनी नेकियों का अजर अपने रब से पाएगी वो सारी औरतों से पहले ही जन्नत में जाएगी ये सुनकर फातुमा को शौक मिलने का हुआ पैदा इजाज़त ली अली है दर से अपने बाप से पूछा इजाज़त मिल गई तो एक दिन पेटी पयंबर की लकड़ारे के घर पे जाके तरवाजे पे दस्तक दी लकड़ारे की बीबी ने कहा क्या बात है बोलो तुम्हारा नाम क्या है किस लिए तश्रीफ लाई हो कहा ये फातुमा ने जोजा मैं शेरे खुदा की हूँ मुझे तुम जानती होगी मैं बेटी मुस्तफा की हूँ है मेरा नाम बीबी फातुमा हसनैन की मा हूँ जरा दर्वाजा खोलो तुमसे मैं मिलने की खाहा हूँ लकड़ारे की बीबी ने कहा सर आँखों पे आना मगर मजबूर हूँ मुझको मुझको मुआपी आज फर्माना पशेमा हूँ खुदा के वास्ते वापस चली जाएं इजाजत ले लू मैं शोहर से कल तश्रीफ ले आएं बिला शोहर की मर्जी कोई घर में आ नहीं सकता इसी बाइस तो दर्वाजा ये खोला जा नहीं सकता मुझे तुम तर गुजर कर देना शहजादी पयंबर की मैं तुमसे मिल नहीं सकती बिला मर्जी के शोहर की मैं तुमसे मिल नहीं सकती बिला मर्जी के शोहर की ये सुनकर फातुमा जहरा पलट कर आ गई घर को गई फिर दूसरे दिन साथ ले फरजन्दे अकबर को लकड हारे के घर पे जाके पहुची फातुमा जहरा ये पूछा दे के दस तक मिल गया क्या इजन शोहर का लकड हारे की बीवी आई दर्वाजे पे जब देखा हसन भी साथ है जहरा के बोली अब करूं मैं क्या इजाज़त मिल गई है आप ही को घर में आने की मुझे ये क्या खबर थी तुम हसन को साथ लाओगी तुम्हारे साथ मैं अंदर हसन को ले नहीं सकती के मैं शोहर को अपने बीवी धोका दे नहीं सकती हसन की भी इजाज़त आज मैं शोहर से ले लूँगी तुम्हे कल आने की तकलीफ मेरी मेहरु बादूँगी ये सुनकर फातुमा लेकर हसन को घर चली आई लकड़ हारे की बीवी से वो अब भी मिल नहीं पाई उधर जब शाम को घर अपने पहुचा वो लकड़ हारा तो बीवी ने कहा फिर आज आई फातुमा जहरा मगर वो साथ में अपने हसन को लेके आई थी इसी बाइस वो मुझ से आज भी फिर मिल नहीं कहा शोहर ने बीवी से के उनका घर का कोई भी यहां आए बुला लेना इजाज़त मैंने सब को दी नभी की रेटी घर आए खुदा की ये दो रह्मत है मुहम्मद के खुलामों को भी आने की इजाज़त है मुहम्मद के खुलामों को भी आने की इजाज़त है मुहम्मद के खुलामों को भी आने की इजाज़त है नभी की बेटी घर आए खुदा की ये तो रह्मत है मुहम्मद के खुलामों को भी आने की इजाज़त है गरज फिर तीसरे दिन ले गई शपीरो शब्बर को पसद इज़त बिठाया उसने फिर सिबते पैंबर को कहा शोहर ने अब दे दी इजाज़त घर में आने की नभी की शाहजादी आपके सारे घर आने की गई जब घर में बीबी पातुमा तो जाके क्या देखा सफाई घर में थी और रहल पे पुरौान रखा था बिठाया पातुमा जहरा को और हसनेन को उसने अदब से और इज़त से नहायत इनकिसारी से बड़ी खुश खल्क औरत थी हुई खुश पातुमा जहरा हुआ मालूम के शोहर पे है ये इस कदर शैदा पुरान पाक सर पे रखके एक पाउं खड़े होकर दुआ करती है अल्ला पाक से के खुश रहे शोहर मेरे शोहर को रख मैं पूज या रब हर मुसीवत से इलाही सर बलंदी दे मुशर्फ कर इनायत से वहां कुछ देर बैठी फातुमा फिर आ गई घर को सुनाया हाल सारा आपने शाहे पयंबर को कहा सरकार ने तुम सबसे पहले खुल्द जाओगी सवारी उटनी की खुल्द में जाने को पाओगी लकरहारे की भी भी उटनी की थाव कर रसी ही वो तुम से पहले पहले इस तरह जन्नत में जाएगी वो तुमसे पहले पहले इस तरह जन्नत में जाएगी ये सुनकर फातुमा खुश हो गई सजदे की ये रब को दुआ की ऐ हबीबे दुआ की ऐ खुदा फ्यला जहां में सचे मजब को ये सुनकर फातुमा खुश हो गई सजदे की ये रब को दुआ की ऐ खुदा फैला जहां में सचे मजभब को सबक ले औरते खिदुमत करें सब अपने शोहर की इतात में रहे ता उम्रु खुश बेटी पैमबर की वो औरत जिसका शोहर खुश है वो जन्नत में जाएगी पयामत में शापात प्यारे पैगंबर की पाएगी बना है मरतबा है शोग खिद्मदगार औरत का खुदा ने हुक्म फरमाया है शोहर की इतात का खुदा ने हुक्म फरमाया है शोहर की इतात का हुक्म